वेलकम फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको ड्रामा सीरियल तरके वफा की अगली और लास्ट एपिसोड के हवाले से बताने वाले हैं जिसमें आप देखेंगे कि इदर मर्यम वो सब्टैन से बात कर र बड़ी बहन को बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है और वो यही सोचती है कि इसका मतलब तो यही है कि मर्यम मुझे इस घर से निकलवाना चाहती है लेकिन मैं हर्गिज ऐसा नहीं होने दे सकती जिसके बाद फिर मजीद आगे आप यह भी देखेंगे कि सजीला की बड़ी बहनों पर यकीन होता है जिसकी वज़ा से वो मर्यम की किसी भी बात पर एतबार नहीं करता खैर इदर वक्त गुजरने के साथ आगे आप यह भी देखेंगे कि इदर सब्टैन उसे आयास के हवाले से भी सब कुछ पता चल जाता है जबके इदर आयास की बहन उसका तो सिर नाराज हो जाता है कि वो मर्यम को अपने घर से भी निकाल देता है जिस पर कि इदर मर्यम को भी बहुत ही ज़्यादा घुसा आ जाता है और फिर वो सब्टैन से यही कहती है कि जिस दिन आपको अपनी बहनों की हकीकत के बारे में पता चल गया तो उस दिन आप बहुत ही पच्टाएंगे और अभी तो आप मेरी कोई भी बात नहीं सुन रहे तो खिर इसी तरहां से वक्त गुजरता चला जाता है फिर आगे आप ये भी देखेंगे कि सजीला का शोहर वो सजीला से बात कर रहा होता है और यही कहता है कि सब्टैन की बड़ी बहन नहीं सब्टैन का घर खराब किया है और फिर वो बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाता है जिसके बाद फिर वक्त गुजरने के साथ उसे हकीकत के बारे में पता चलता जाता है और यहां तक के फिर वो आखिरकार सजीला से पूछ लेता है और इदर सजीला वो काफी ज़्यादा बदल चुकी होती है और वो तो अपने भाई को अपने घर में खुश देखना चाहती है इसी वर्या से वो भी हकीकत बता ही देती है जिसके बाद सब्टैन वो बहुत ही ज़्यादा शर्मिनदा हो जाता है यहां तक के फिर वो अपनी बड़ी बहन से बात करता है और काफी ज़्यादा घम औ गुस्से का भी इजहार करता है जबके मजीद आगे आप यह भी देखेंगे के सब्टैन वो मर्यम के घर जाता है और उससे माफी भी मांगेगा सो फ्रेंड्स अब आपको क्या लगता है कि क्या मर्यम माफ कर देगी सब्टैन को या फिर नहीं और हमें यह भी बिताईएगा कि इदर सब्टैन की बड़ी बेहन का रवया भी अच्छा हो जाएगा दोस्तों आपको क्या लगता है आप अपनी कीमती राए नीचे दिएगा कमट बॉक्स में हमें जरूर बताईएगा and make sure to subscribe the channel